दोस्तों, मैं आज आप लोगों को एक बहुत ही अच्छी कहानी सुनाने वाला हूँ। शायद सुनकर आपको अच्छी लगे। एक समय की बात है, एक राजा था। उस राजा के पास एक छोटा सा हाथी का बच्चा था। और हाथी का बच्चा बहुत उद्दंड था। राजा ने सोचा, ये बार बार भाग जाता है, इसके पैर में जंजीर लगा के इसको पेड़ के साथ बाँध दो। उनके सिपाहियों ने ऐसा ही किया। उस हाथी के बच्चे को जंजीर से बांधकर एक छोटे से पेड़ के साथ बाँध दिया। अब वो बच्चा रोज जंजीर को खींचता, पेड़ हिलने लग जाता, पर वो उसको तोड़ नहीं पाता जंजीर को। जंजीर को तोड़ने की कोशिश बहुत करी उसने, नहीं तोड़ पाता। आखिर उसने सोचा, जैसा है ऐसी ही ज़िंदगी चलने दो। समय बीतता गया। समय बीतते बीतते एक समय ऐसा आया, हाथी का बच्चा बहुत बड़ा विशाल हाथी बन गया। हाथी बनने के बाद भी वह उसी पेड़ के साथ बंधा रहा जहाँ जंजीर से राजा ने उसे बांधा था। लेकिन वो इतना बड़ा हाथी होके वो यही सोचता था कि आज भी मैं इस पेड़ को नहीं तोड़ पाऊँगा। वो चुपचाप वहाँ बंधा रहता था। अगर वो हाथी चाहता तो एक छोटे से पेड़ को इतना विशालकाय हाथी आराम से तोड़कर भाग सकता था, पर शुरू से ही उसकी ज़िंदगी में बेड़ियाँ डाल दी गई और उसे पेड़ से बाँध दिया गया। वो उसके दिमाग में वही रहा कि मैं आज भी वैसा ही हूँ जैसा पहले था।